नमस्कार दोस्तों आए आपका स्वागत है हमारे यूटूब चनल राइडर पड़ेल में दोस्तों आप देख रहे हमारा चैनल आज की वीडियों दोस्तों हम बात करने जा रहा है कि नमकीन का बिजनस कैसे शुरुआत करते हैं एक नमकीन है यह जो आइटम है हर जग खाई जाती है भारत के हर एक कौने में नमकीन का बिजनस कर सकते हैं और हर एक जग यह आइटम आसानी से बिग जाती है और हर घर में यह सीज खाई जाती है तो दोस्तों नमकीन का बिजनस हर एक बंदा सुरू करना चाहता है तो खास क के मैं आज इस वीडियो में आपको वह वह आइडिये दूंगा जो कि आपको सिंपल और एकदम आसान तरीके लगेंगे और एकदम लो कोस्त यानिये की सोटे इस तरशे काम कैसे सुरू करें उस पर हम बात करेंगे इसमें बड़ी मिसिन लानी है वह लानी है ज्यादा कुछ दोस्तों सुरुआत करनी है तो सोटे इस तर से कीजिए ताकि आपका आने वाला समय आपके लिए अच्छा रहे और अगर अभी से आप अपनी जड़े आची गहरी करेंगे ना तो आने वाले समय आप बड़ी मिसिन भी आसानी से ले सकेंगे और थोड़ा-थोड़ा इक भी मिलेगा कि भी कैसे क्या करना है तो नए बिजनेस में उतरने से पहले दोस्तों आपको ज्यादा बड़ा बज़ेट नहीं लगाना है एक लाग या एक लाग 25,000 का बज़ेट से आप अपना काम सुरू कर सकते हैं सबसे पहले आपको एक चाहिए दुकान या फिर गो सबसे पहले बात यह दोस्तों कि अगर आप नमकीन का बिजनेस सुरू करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आपको माल बनाना आना चाहिए नमकीन बनाने का आपको तरीका आना चाहिए कि नमकीन कैसे बनाते हैं मान लें कि आपको नमकीन बनाना नहीं आता और आप किसी मास सब्सक्राइब और दुशने में दोस्तों तो सब्सक्राइब है दूसरी बात इसेसे ही दोस्तों अगर आप नेता सा इसे सब्सक्राइब ent यह 9 बने रहता है कि कंच कश कमा कैसे त्यार करना है हाई लेंस का मद बनाना वो बन्दा आसानी से रही बता देगा और तूह हो गए मस्टर गी बात दूसरी बाति है कि नमकीन बनाने की ली पिजन सुर मुकरने के लिए हमको क्या क्या सामान लगेगा तो सबसे Isaac С merekit देख सकते हैं यह पर यह पांच परकार के जारे हैं जिसमें देखों सबसे पहले बावनगरी का जारा आता है बावनगरी के जारे से आप अपने अलग अलग नमकिन भी बना सकते हैं बावनगरी से बना सकते हैं रतलामी से बना सकते हैं दूसरा आता है वो है बुंदी का जा अई कड़ा हो तरी चर्व आपको बड़ी जिसने आप माल बनाई केरें और एक जारा मिशीन मiento nenhuma ऐ मारंकरें कि मिशिन बुजिया मेकिंग मशिन ये भी आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी दोस्तों ये जारे काम मिलते हैं कड़ाई काम मिलती हैं शेव बना बुजिया बनाने की मिशिन काम मिलती हैं तो इसका निचे डिस्केप्शन बॉक्स में मैं एड्रस दे रहा हूं यह सामन खरीदने में आसानी हो और दोस्तों अगर आप मिशीन खरीदना चाहते हैं तो इस मिशीन भी आपको इंडिया मार्ट पर मिल जाएगी यह ऑनलाइन बजार एक बहुत बड़ा स्टोर है इंडिया मार्ट जहां पर आपको नमकीन भुजिया बनाने की मिशीन आपको म जाएगा चलिंछे तो आप बात करने भुज्चे हैं तीसरी बात यह है कि नमकीन बनाने की लिए बेसं कौन से उसक्रते हैं तो दोस्तों आपको एक कम रेट का भी है और माल भी उसमें अच्छा बनता है उसके बाद में आता है रिफाइंड हो लाता है गोल्ड रॉफ का आता है सल्फॉर का आता है वह वाला आइटम वह वाला ओयल भी आप यूज कर सकते हैं तो दोस्तों यह हो गए बेशन और तेल अब बात करते मसाला की तो अल्वी मिर्चि यह काली मिर्च का पाउडर और यह से मसाले हो गया चाट मसाला व गया इसके बावजुद भी आ अंञ आल्लाइन आपको बुजित है विकाजी बुजिया मसाला यह जो मिल जाएंगे आपको ऑनलाइन में आप गूगल परचास करेंगे कि वह ऑनलाइन मसाले आपको आपको कम से कम 10 किलो की कौंटेडी में अगर आप आपको डिलेवरी होगा एक दो किलो के लिए डिलेवरी नहीं होता है उसके बाद में दोस्त कि यह माल बनाने के बाद कितने दिन तक खराब नहीं होता तो सबसे मुख्ये बाद यह है कि नमकीन का आप कोई भी माल बनाऊ से उपापडिक कुछ भी बनाऊ यह माल बनाने के बाद दोस्तों इसकी देखबल अच्छी करोगे अच्छी पैक करके रखेंगे मौसम की हवा नहीं लगेगी तो यह माल आपका कम से कम 45 टू 60 डे जाने कि दो मेने तक खराब नहीं होता है अच्छी देखबल करोगे तो और अच्छा पेल यूज करेंगे तो तो दोस्तों मेरा तो कहना आप से यह है कि सुरुआत आप ऐसी करें कि आपका माल स्टॉक में ना रहे उतन माल आप मनाई जितना आपको मार्केट से ओर आया है ज्यादा स्टॉक मत कीजिए दिरे दिरे आपका बिजनेस ग्रोव हता जाएगा तो वैसे वैसे आप माल स्टॉक करते रहे ठीक है दोस्तों और सुरुआत में आपको बता देता हूं तीन चार आइटम ही सुरुआत में सुरुक कीजिए नंबर वन है विकजी भुजिया जो बारिक से वाती हो वाली नंबर टू पापड़ी है नंबर त्री है भावनगरी से और रतला में से और बुंदी मिक्स यह वाले आइटम ही सुरुक कीजिए और यह यह तो अलगलग प्रोडेट हो गए उसके बाद में कि इन सब को मिक्स करके भी एक किलो का पैकेट बनाकर मिक्स नमकिन इसको दाल मोट मिक्स बोलते हैं यह भी आप मार्केट में सप्लाई कर सकते हैं तो सुरुगात में आप इतना ही माल बनाईए उसके बावजुद आप दूसरा कुछ ज्यादा एटम ना बनाईए इसी पर आप पर इसलिए लगता है कि दोस्तों आप रेंट पे किरायर पे एक गोडाल लेंगे मिसिनेरी आप खरी देंगे जारा वार आप खरी देंगे यह ऐसा करके सब कुल में बट्टी बट्य आप खरेंगे तो एसा करें पूल आपका लाक रुपए तक तो आपका आज़ा की बट्टी यूज कीजिए थाकि आपका मतलब पुलीशन ज्यादा नहीं होगा लोग भी अब्यूक्शन नहीं करेंगे और अगर आप ओपन एरिये में हैं गाउं काउंसाइड है तो आप लकडी की बट्टी यूज कीजिए इसमें आपकी कॉस्ट रेट भी कम आएगी औ तो इसमें कम से कम एक बार में 15-20 लिटर तेल आएगा तो आसानी से आप सेव फ्राइ कर पाएंगे और दोस्तों अगर आप मिशिन ही लेना चाहते हैं तो आपको मैं एक फोटो या पर दे रहा हूं ये वाली मिशिन आप लेंगे इसके साथ में 10 प्लेट्स मिलती हैं जिस से ज्यादा 40 किलो माल एक गंटे में तयार कर लेती हैं इसकी मोटर की कैपिसिटी है उसके हिसाब से बता राम तो अगर आप दिन की आठ गंटा मिशिन चलाएंगे तो आठ गंटे कितना माल बने का आप इसाब लगा लीजी तो दोस्तों इस तरह से आपको बिस्निस तुर कि आपको बताएं ताकि वह लोग आपके माल पर दिश्वास बनाए रखे और आने वाले समय आपके माल की मांग पकट ज्यादा बने रहे तो दोस्तों यह तो हमाया हो गया आज का यह बिजनस के बारे में दोस्तों इसके अलावा भी कोई जानकारी अगर आपके मन में है वहां से आप मुझे से कॉंटेट कीजिए और आपका सवाल जो भी पूछे मैं आपको रिप्ले करूंगा और जारे वाले का कॉंटेक्ट नंबर और उनका लिंक भी निचे डिस्क्रिक्ट में में दिया हूं ताकि आपको आसानी रहेगी दोस्तों दोस्तों मैंने जो ब बैसों के बारे में धियान देना है कि यमको बजट कितना खर्च करना कैसे गह ना है इन सब सीज का भी धियान होना जिरूरी है इसलिए जयादा खर्चांए ना करें कम क्षुट में माल तैयार हो इस तरह का आप एडिया लगाया और नमकिन कैसे बनाते हैं वो तो आप अम कि दोस्तों और ँमारे साथ बने रहें दोस्तों और भी लोगे सब्सक्राइब के लिए अर आप लोग भी आमारी बात पर अच्छा मेनिफ्enhout दोस्तों तो दोस्तों चलते हैं मिलते हैं अगली उडियो में खुछ रहें सावधान रहें सदर्क रहें जैहिन बंदे मातर हुआ